तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जी मैनेजर कमीशन होता क्या है। ध्यान देना, आप मुझे बताइए कि मान लेते हैं कि इंडिया और यूएसए, यूएसए का मतलब अमेरिका, ठीक है ना। अमेरिका के अंदर मान लेते हैं कि एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है और वो इंडिया के अंदर एक ब्रांच ओपन करना चाहता है, एक ब्रांच ओपन करना चाहता है। कहाँ? इंडिया के अंदर। तो जो यूएस के अंदर पर्सन है, मान लेते हैं मिस्टर जॉन, ठीक है ना, मिस्टर जॉन है यूएस में, इंडिया में एक ब्रांच ओपन करना चाहता है। तो बताओ जब वो इंडिया में ब्रांच ओपन करना चाहेगा और ब्रांच मान लेते हैं ओपन हो भी गया, तो वो इंडिया में आके ब्रांच पे बैठेगा या यूएस के अंदर ही बैठा रहेगा? इंडिया में नहीं आएगा। इंडिया में आएगा लेकिन कितने, एक दो दिन, तीन, तीन चार दिन, इससे ज्यादा तो नहीं आएगा ना। मेनली कहाँ रहेगा वो? यूएस में रहेगा। तो भाई इंडिया का जो ब्रांच इसने ओपन किया है उस ब्रांच को चलाएं कैसे? इंडिया के अंदर जो वर्कर है ना, सबसे बड़े जो कामचोर है वो इंडिया के अंदर है। मेहनती भी है लेकिन कामचोर भी है। आप कंस्ट्रक्शन में देख लो, नौ बजे का काम होगा, नौ बजे के बाद अगर वो नौ बजे आ भी गए, थोड़ा तंबाकू वंबाकू बनाएंगे, फिर खाएंगे, साढ़े नौ, साढ़े नौ के बाद अगर आपने उसे बोल दिया भाई आधा घंटा खराब कर दिया, अरे जल्दी क्या है, तो वो काम नहीं करेंगे उस हिसाब से। और शाम का टाइम छः बजे का छुट्टी है, साढ़े पाँच बजे हाथ वाथ धो के, तो यार जी छः बजने वाले हैं अब तो, तो भाई बजे तो नहीं है, यानी वो काम करने को तैयार नहीं होता। और ये तब करते हैं ऐसा जब आप उस पर नजर रखोगे, और जब नजर नहीं रखोगे तो जो भी उसके पास तौलिया वोलिया लेके आए बिछाया और ठीक है, और कोई अगर देखने आ गया तो वो थोड़ा सा मसाला वसाले की बात कर रहे हैं, कुछ भी कम पड़ गया। तो यानी अगर इंडिया के वर्कर के ऊपर नजर ना रखा जाए तो इंडिया के अगर पॉपुलेशन को बोला जाए ना कि यहाँ पे एक ब्रांच खोल ले और ये ध्यान ना देंगे, तो अमेरिका को कंगाल करने में टाइम नहीं लगाएंगे वो। जो अभी सबसे सुपर पावर है ना, वो सुपर पावर रहेगा नहीं, वो इंडिया बन जाएगा। बस ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए।
हुआ ऐसा ही, यहाँ पे बहुत सारा इसने वर्कर लगाया और यहाँ के, अब मैं चांदनी चौक पे कभी जाओगे ना तो जो कुछ भी बेचते हैं ना तो वहाँ पे फॉरेनर का थोड़ा सा ट्रैवलिंग का इंडिया गेट हो गया चांदनी चौक पे, वहाँ पे जो गाइड होता है या कोई कुछ बेच भी रहा है वो भी इंग्लिश में बात करता है उससे, ठीक है ना। चार रुपए की चीज पांच डॉलर में बेच देंगे उसे, और वो अमेरिकन बेचारा सोचेंगे सही बोल रहा होगा भाई ये। अब पाँच डॉलर का मतलब पाँच रुपए की चीज़ है और पाँच डॉलर का मतलब होता है कितना, साढ़े तीन सौ रुपये में। इस तरीके से बेच के वो सोचते हैं जितना इसको लूटना है लूट लो, ये डॉलर कमा के आया तो इसे लूट लो। तो सेम यहाँ पे इंडियन की सैलरी आपके जो एक मैं बात करूं तो जो एक इंडियन कंपनी में वर्क करो, एक फॉरेन कंपनी में इंडिया में वर्क करो, तो सैलरी का और वर्क करने का कल्चर में बहुत फर्क होता है। जो इंडिया के अंदर इंडियन कंपनी होगा ना वो तो आपको मजदूरों की तरह काम करवा लेगा, और बाहर की कंपनी है वो इतना काम नहीं कराएगा, वो बोलेगा ठीक है काम करो, और सैलरी भी उसको अच्छा खासा देंगे, जिसे बोलते हैं M N C, multinational company. तो हर किसी को, हर कोई क्यों जाना चाहता है मल्टीनेशनल कंपनी में? आराम। सरकारी नौकरी में क्यों जाना चाहता है? आराम। काम से पहले दिमाग में आता है आराम, ठीक है ना। तो कहानी यही है, यहां पे सारे वर्कर थे और यहां पे एक मैनेजर, मैनेजर को सैलरी जो रखा वो एक लाख रुपए, वर्कर का भी पचास हजार साठ हजार सैलरी है। ये मिस्टर जॉन बेचारा यूएस में बैठा है, सोच रहा है कि इंडिया के अंदर सब ईमानदार हैं, काम चल रहा होगा। अब ये खुद ही नहीं आता ऑफिस, मैनेजर ऑफिस ही नहीं आता, बोलता है इसको देखने वाला तो कोई है या नहीं है, कोई नहीं है, ये ऑफिस ही नहीं आता। वर्कर बोलता है करो नहीं करो मेरे को क्या मतलब है। और ये वहां से फोन करता था, अगर इससे बातचीत होती थी तो बोलता था कस्टमर वस्टमर नहीं है, लॉस में चल रही है कंपनी, कुछ दिन तक देखो, अभी तो स्टार्ट ही किया है आपने, बर्बादी तो अभी आपकी स्टार्ट होगी, अभी हुई कहाँ है, तो धीरे धीरे चलाओ उसे। जॉन ने एक साल सर्वाइव किया, दो साल सर्वाइव किया, तीन साल सर्वाइव किया, ये आ ही नहीं रहा, ऑफिस ही नहीं आ रहा, और पता चला इसने अपना दूसरा दुकान खोल लिया है, अपना और कहीं बिजनेस चला रहा है, यहाँ पे आता ही नहीं, यहाँ से सिर्फ क्या फोन कर देता है, सैलरी दे दो सर, सैलरी। अब इस बेचारे को क्या पता। अल्टीमेटली देखा जाए तो इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ये अपनी दुकानदारी बंद कर दे, या तो कुछ ऐसा ऑल्टरनेटिव लेके आए जिसके अंदर कि इसका बिजनेस चल पाए। तो बाहर का जो फॉरेनर होते हैं ना, वो इंडियन को लालच देते हैं थोड़ा सा लालच। मैनेजर को बोला, मैनेजर तेरी सैलरी कितनी है? उसने बोला सर एक लाख रुपए, दाल रोटी खा लेते हैं बस, एक लाख रुपए सैलरी है महीने की। अब भाई एक लाख रुपए सैलरी, बोला हम चाह रहे हैं तुम्हारी सैलरी बढ़ा दें। बोला हाँ मैं भी बोलने ही वाला था, बढ़ा दो सैलरी। इसे ये मतलब नहीं है काम धंधा चल रहा है नहीं चल रहा, हाँ सैलरी बढ़ा दो। बोला हम आपको ना एक काम करते हैं, हमारे बिजनेस के अंदर लॉस चल रहा है। बोला आपके बिजनेस में दम ही नहीं है तो लॉस ही चलेगा भाई। तो बोला कि आप ना जब नेट प्रॉफिट होगा ना तो नेट प्रॉफिट जितना भी आप करके दोगे ना उसका दस परसेंट और देंगे हम, आपकी सैलरी तो नहीं बढ़ा रहे दस परसेंट।
अगर आपने महीने का नेट प्रॉफिट अगर आप मान लेते हो कि 20 लाख रुपए कमा के देते हो, तो 20 लाख में 1 लाख रुपए तनख्वाह तो है ही है और 2 लाख रुपए कमीशन। अगर 20 लाख कमा के दो, पैसा जितना चाहिए मैं लगाऊंगा बिजनेस में, तुम ऐड करो वैड करो, काम करवाओ, सारी जिम्मेदारी तुम्हारी। अगर तुम महीने की 50 लाख रुपए कमा के दोगे तो 10% कितना हो जाएगा? 5 लाख। सैलरी 1 लाख रुपए तो साइड हटाओ, 5 लाख कमीशन आपका। यानी जितना प्रॉफिट आप कमा के दोगे उतना ज्यादा कमीशन इसको मिलेगा। अब इसके मन में आएगा कि इस साल लॉस, इस महीने लॉस हो जाए, इस साल लॉस हो जाए, नहीं आएगा। ये तो चाहेगा ज्यादा से ज्यादा क्या हो। अब ये जो आराम कर रहे थे ना, इनका आराम अब होगा हराम। जो आराम कर रहे थे ना, अब ये जाग जाएगा, अलर्ट हो जाएगा। अब ये काम इससे दिन रात ओवर टाइम जो भी करवाना है करवाएगा। इसके मन में यही रहेगा कि इस साल 10 लाख कमाया था तो 1 लाख मिला, काश 20 लाख हो जाए, 30 लाख हो जाए, 50 लाख हो जाए, 1 करोड़ हो जाए, 1 करोड़ में 10 लाख रुपए मिलेगा, 5 करोड़ हो जाए 50 लाख मिलेगा। इसके मन में तो यही चल रहा है। और इसके जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ेगा इसका क्या होता जाएगा, फायदा तो ऑटोमेटिक होगा। अब ये कंपनी लॉस में नहीं जा सकती। यहां पे क्या आ गया, एक पर्सन को बिठा दिया जिसको कमीशन दे दिया है। अब ये दिन रात लग के इसके लिए कोई आने का टाइम नहीं होगा, ना ही जाने का टाइम होगा। तो इसको बोला जाता है मैनेजर कमीशन। देने का मेन पर्पस क्या है ये समझो पहले। हम मैनेजर को कमीशन इसलिए देते हैं क्योंकि हमारे काम को अच्छे तरीके से किया जा सके। और किस चीज पे कमीशन देते हैं? ऑलवेज प्रॉफिट पे दिया जाता है, ठीक है ना। जितना नेट प्रॉफिट कमाएंगे उसके ऊपर इसको दिया जाएगा। अब बताओ नेट प्रॉफिट कब निकलेगा? सारा एडजस्टमेंट करने के बाद या सबसे पहले निकल जाएगा? तो अगर मैनेजर का कमीशन वाला एडजस्टमेंट आपको नंबर 1 पे दिखे या नंबर 2 पे होगा, सबसे लास्ट में, क्योंकि तो वो तो नेट प्रॉफिट पे लगना है हमारा, ठीक है ना। तो मैनेजर कमीशन हमारा किस लिए दिया जाता है? ताकि हमारा जो बिजनेस है वो अच्छे से चल पाए। और ये हमेशा किस पे दिया जाएगा? नेट प्रॉफिट के ऊपर। अब इसके अंदर दो कॉन्सेप्ट है, या तो होता है बिफोर चार्ज या होता है आफ्टर चार्ज। बिफोर चार्ज या होता है after charge. Manager commission trial balance में आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये तो सबसे लास्ट में ही कैलकुलेट होगा। ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो पी एंड एल से पहले कैलकुलेट कर लिया, ये होगा सबसे लास्ट में। अगर बिफोर चार्ज है तब भी दो एंट्री होंगी इनकी, कहां कहां होगा, क्योंकि मैनेजर को अगर हम कमीशन पेड कर रहे हैं तो हमारे लिए तो खर्चा ही है, तो प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। मैनेजर को कमीशन अगर आप देते हो, चाहे कैसे भी दो, किसी मोड में दो, आपके लिए क्या है खर्चा, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में किस नाम से, मैनेजर कमीशन। और मैनेजर को कमीशन सबसे पहले दिया जाएगा, सबसे लास्ट में, प्रॉफिट निकलने के बाद, तो इसे पेमेंट बाद में होता है, तो इसलिए ये चला जाता है बैलेंस शीट के, पेमेंट बाद में होता है, तो बताओ कहां लिखेंगे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, एज अ मैनेजर कमीशन। लेकिन क्वेश्चन रेज होता है सर ये बिफोर चार्ज और आफ्टर चार्ज क्या है। देखिए बिफोर चार्ज और आफ्टर चार्ज को समझ लेते हैं। अब मैं यहां पे कमीशन इज इक्वल टू कैसे निकलेगा वो भी लिख दूं। Commission is equal to net profit है ना, इनटू में रेट, रेट क्या है 10% 15% जो भी है, रेट डिवाइडेड बाय 100। ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, मैं आपके सामने पी एंड एल बना लेता हूं सिंपल सा, मोस्ट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये। पी एंड एल बनाया मैंने, यहां लिखा जीपी मान लेते हैं 1 लाख, यहां लिखा सैलरी मान लेते हैं 5000, यहां लिखा मैंने टेलीफोन एक्सपेंस मान लेते हैं 5000, तो नेट प्रॉफिट क्या आया बताइए, नेट प्रॉफिट कितना आएगा यहां पे 90,000। लेकिन 90,000 लिखना नहीं है यहां, क्योंकि मैनेजर कमीशन भी तो आएगा इसके अंदर। तो अगर आपने यहां 90,000 लिख दिया तो फिर बाद में मैनेजर कमीशन डालोगे तो, तो गलत हो जाएगा। तो जो भी नेट प्रॉफिट निकलने वाला है ना हमारे प्रॉफिट एंड लॉस में से, उसको हम यहां ना लिख के कहीं बाहर लिख लेंगे एज अ कैलकुलेशन के लिए। तो कितना आ रहा है हमारा, तो हम निकालेंगे इसके बाद, सपोज मैनेजर कमीशन जो बोला है वो बोला है 10%, तो इस 90,000 का कितना होगा, तो हम लिखेंगे यहां फिर से मैनेजर कमीशन 9,000, यानी बताया ना रेट अपॉन में। अब या तो आप फाइनली दोबारा प्रॉफिट निकालेंगे जो कि आ जाएगा 81, या तो आप एक, एक काम कर सकते हैं 90 में से 9 घटा दे, नहीं तो आप आपके बुक में जो क्वेश्चन होगा वो तो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा ना। तो मैं सिंपल क्या करूंगा, एक लाख एक लाख नब्बे हजार आया था, उसमें से 9 और माइनस करने थे, तो ये आ गया हमारा, और ये 90,000 ही, ये 9,000 ही कहां पहुंच जाएगा, एक दूसरी एंट्री लाइबिलिटी में। समझ में आई बात आपको? ये कब कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा, बिफोर चार्ज, ठीक है। आफ्टर चार्ज के केस में जाना दो ही जगह है, जो कि बिफोर चार्ज के केस में था वही सेम रहेगा। एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड और सेकंड चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, है ना, एक चला जाएगा बैलेंस शीट के liability side. Sir after charge का मतलब क्या है? यहां पे होता है मैनेजर कमीशन जो होगा, मैं अभी लिखूंगा भी, वो होता है जैसे मैंने आपके सामने मान लो एक प्रॉफिट एंड लॉस बनाया, फॉर एग्जांपल यहाँ जीपी लिखा मैंने एक लाख बीस हजार, ठीक है, जीपी लिखा मैंने थोड़ा एक लाख बीस हजार, यहाँ सैलरी लिख दिया मैंने, सैलरी कितना लिखा मैंने दस हजार। बताओ नेट प्रॉफिट क्या आएगा?
एक लाख दस हजार।
एक लाख दस हजार। एक लाख दस हजार मैं यहां पे नेट प्रॉफिट नहीं लिखूंगा। सर क्यों नहीं लिखोगे? क्योंकि मैनेजर कमीशन भी है, हम कहीं बाहर लिख लेंगे। कहीं बाहर लिखने का मतलब मैंने यहां लिख लिया जी हमारा नेट प्रॉफिट आ रहा है एक लाख दस हजार, लेकिन एग्जामिनर कहता है आप दस परसेंट कमीशन काटिए, लेकिन उस प्रॉफिट पे काटिए जिसमें से मैनेजर का कमीशन माइनस हो। आफ्टर चार्ज मैनेजर कमीशन का मतलब क्या है कि हम मैनेजर को कमीशन देंगे लेकिन उस प्रॉफिट पे जिसमें मैनेजर का कमीशन माइनस हो। तो थोड़ी सी ये अटपटे से बातें लग रही है। फिर से सुनना, मैं मैनेजर को कमीशन दूंगा उस वाले प्रॉफिट पे जिसमें मैनेजर का कमीशन, तो अजीब सी नहीं लग रहा बात भाई। जब अगर मैनेजर का कमीशन माइनस ही हो जाएगा तो फिर मैनेजर का कमीशन कौन सा दूंगा मैं? तो पहले हमें यह बता दो मैनेजर का कमीशन कितना है, माइनस कर लूंगा फिर मैं निकाल लूंगा। तो यहां पे कहने का मतलब है जी ये जो नेट प्रॉफिट आया है ना इसमें मैनेजर का कमीशन जुड़ा हुआ है, है ना, इसमें से माइनस है या नहीं है? नहीं है। तो इसलिए ये जो प्रॉफिट है ना वो साधारण प्रॉफिट नहीं है। ये वाला प्रॉफिट तो साधारण था, ये प्रॉफिट साधारण नहीं है, इसके अंदर किसका प्रॉफिट जुड़ा हुआ है? मैनेजर का प्रॉफिट बोल लेते हैं या फिर कमीशन बोल लेते हैं। मैनेजर का कमीशन जुड़ा हुआ है, कितने परसेंट जुड़ा हुआ है? दस परसेंट। यानी ये बराबर पता है किसके होगा? एक सौ दस। प्रॉफिट हमेशा सौ परसेंट के बराबर मान के चलते हैं हम, ठीक है ना। हम हमेशा प्रॉफिट कितना मान के चलते हैं? सौ परसेंट, और दस परसेंट और जुड़ा हुआ है तो किसके इक्वल होगा वो? एक सौ दस। तो यहां पे कमीशन निकालने का तरीका क्या होगा पता है? दस परसेंट कमीशन डिवाइड करेंगे एक सौ दस, पहले सौ से डिवाइड कर रहे थे, अब किससे करना पड़ेगा? एक सौ दस, जो कि हमारा रिजल्ट यहां पे निकल के आएगा दस हजार। तो यानी कमीशन इस वाले केस में कैसे निकालेंगे? नेट प्रॉफिट इनटू में दस, यानी इनटू में मैं लिख देता हूं रेट, और डिवाइडेड बाय हंड्रेड प्लस, अगर पांच परसेंट हुआ तो क्या करूंगा? पांच बटे एक सौ, बताओ पांच बटे एक सौ पांच, दो परसेंट हुआ तो दो बटे एक सौ, लेकिन बिफोर चार्ज में दो परसेंट हुआ तो दो बटे सौ ही करना पड़ेगा। समझ में आया? क्वेश्चन बोलेगा वो आपको कि ये आफ्टर चार्ज है या फिर बिफोर चार्ज है, ठीक है ना। आफ्टर चार्ज वाले में मैंने सिंपली बताया इसके अंदर जुड़ा हुआ था इसलिए हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिया है। तो यहाँ पे एग्जांपल में जी मैनेजर कमीशन आ गया, मैनेजर कमीशन कितना आ गया? दस हजार, और नेट प्रॉफिट आ गया हमारा एक लाख रुपए। कोई दिक्कत कोई परेशानी?
बताइए कोई दिक्कत? यानी अगर बिफोर चार्ज है तो बिफोर चार्ज है तो कैसे निकालोगे? नेट प्रॉफिट पहले आपको वर्किंग नोट में निकाल लेना है, उस पर क्या करना है? रेट बाय हंड्रेड। अगर आफ्टर चार्ज हुआ तो नेट प्रॉफिट निकाल लेना है, इनटू में रेट बाय हंड्रेड और फिर प्लस में रेट भी हो जाएगा अगेन।
सर मल्टीप्लाई आएगा ना?
ठीक, अच्छा ये मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक सब ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो यहां पे देखा जाए तो हमारा मैनेजर कमीशन, अब कई बार क्या होता है क्वेश्चन में कुछ बोलता ही नहीं है, आफ्टर चार्ज बिफोर चार्ज, तो आसान कौन सा लग रहा है आपको, ये वाला ये वाला?
After charge before charge Before charge.
after charge आसान है या before charge? Before charge आसान रहता है हमेशा, ठीक है ना। तो जो आसान लग रहा है वही कर लेंगे हम, यानी हमेशा क्या मान लेंगे, जब कुछ नहीं देगा तो बिफोर चार्ज मान के कर लो और नीचे अजम्पशन ले लो कि क्वेश्चन के अंदर हमें ये नहीं बताया कि मैनेजर कमीशन कैसे है। कैसे का मतलब दो तरीके से हो सकता है, बिफोर चार्ज है कि आफ्टर चार्ज। वी अज्यूम, हम मान रहे हैं कि बिफोर चार्ज है और उसी के हिसाब से हमने आंसर को निकाला है। समझ में आई बात आपको? तो अभी दो हमने एडजस्टमेंट किया है, ये एडजस्टमेंट नंबर कौन सा है, बारह। एक कौन सा किया था हमने, एडवांस इनकम, वो समझ में आया, और ये कौन सा है हमारा मैनेजर चार्ज। या तो हो सकता है एंट्री कहां जाएगी, एंट्री दो ही जगह जाना है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन कैलकुलेशन आपको यहां पे निकालना पड़ेगा।
आफ्टर चार्ज निकालेंगे तो एमसी जो भी निकलेगा, मतलब आफ्टर चार्ज जो भी निकलेगा वो पहले दिखाना, एनपी निकाले तो दिखाना पड़ेगा वहाँ पर,
मैनेजर कमीशन नहीं नहीं, ये तो दिखाई नहीं सकते ना जब तक एनपी आप एक जो ये नेट प्रॉफिट निकाल रहे हो ना एक लाख दस हजार, ये रियल नहीं है, अंदाजा।
नीचे शो तो करेंगे ना।
हम नीचे शो करेंगे तो लेकिन रियल शो करना ना यहाँ, ये कहीं वर्किंग नोट में शो कर रहा हूं मैं। देखो फिर दोबारा करके दिखाता हूं। अब अगर मान लेते हैं यहां नेट प्रॉफिट आप देखोगे तो एक लाख थोड़ी पता है आपको आएगा, अब कितना निकल के आएगा, एक दस, तो यहां नहीं लिखना, कहीं बाहर लिख लिया। और यहां से सबसे पहले क्या ढूंढ लो, मैनेजर, और फिर पहले मैनेजर कमीशन लिखो दस हजार, अब लिखो नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट कितना आएगा, एक लाख। ऐसे करना है इसमें, ठीक है ना, क्लियर? कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बोल दो फटाफट से। है क्या कोई दिक्कत? नहीं, फिर नोट करिए जब दिक्कत ही नहीं है तो। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जी मैनेजर कमीशन होता क्या है। ध्यान देना, आप मुझे बताइए कि मान लेते हैं कि इंडिया और यूएसए, यूएसए का मतलब अमेरिका, ठीक है ना। अमेरिका के अंदर मान लेते हैं कि एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है और वो इंडिया के अंदर एक ब्रांच ओपन करना चाहता है, एक ब्रांच ओपन करना चाहता है, कहाँ? इंडिया के अंदर। तो जो यूएस के अंदर पर्सन है, मान लेते हैं मिस्टर जॉन, ठीक है ना, मिस्टर जॉन है यूएस में, इंडिया में एक ब्रांच ओपन करना चाहता है। तो बताओ जब वो इंडिया में ब्रांच ओपन करना चाहेगा और ब्रांच मान लेते हैं ओपन हो भी गया, तो वो इंडिया में आके ब्रांच पे बैठेगा या यूएस के अंदर ही बैठा रहेगा? इंडिया में नहीं आएगा। इंडिया में आएगा लेकिन कितने, एक दो दिन, तीन, तीन चार दिन, इससे ज्यादा तो नहीं आएगा ना। मेनली कहाँ रहेगा वो? यूएस में रहेगा। तो भाई इंडिया का जो ब्रांच इसने ओपन किया है उस ब्रांच को चलाएं कैसे? इंडिया के अंदर जो वर्कर है ना, सबसे बड़े जो कामचोर है वो इंडिया के अंदर है। मेहनती भी है लेकिन कामचोर भी है। आप कंस्ट्रक्शन में देख लो, नौ बजे का काम होगा, नौ बजे के बाद अगर वो नौ बजे आ भी गए, थोड़ा तंबाकू वंबाकू बनाएंगे, फिर खाएंगे, साढ़े नौ, साढ़े नौ के बाद अगर आपने उसे बोल दिया भाई आधा घंटा खराब कर दिया, अरे जल्दी क्या है, तो वो काम नहीं करेंगे उस हिसाब से। और शाम का टाइम छः बजे का छुट्टी है, साढ़े पाँच बजे हाथ वाथ धोके, तो यार जी छः बजने वाले हैं अब तो, तो भाई बजे तो नहीं है, यानी वो काम करने को तैयार नहीं होता। और ये तब करते हैं ऐसा जब आप उस पर नजर रखोगे, और जब नजर नहीं रखोगे तो जो भी उसके पास तौलिया वोलिया लेके आए बिछाया और ठीक है, और कोई अगर देखने आ गया तो वो थोड़ा सा मसाला वसाले की बात कर रहे हैं, कुछ भी कम पड़ गया। तो यानी अगर इंडिया के वर्कर के ऊपर नजर ना रखा जाए तो इंडिया के अगर पॉपुलेशन को बोला जाए ना कि यहाँ पे एक ब्रांच खोल ले और ये ध्यान ना देंगे, तो अमेरिका को कंगाल करने में टाइम नहीं लगाएंगे वो। जो अभी सबसे सुपर पावर है ना, वो सुपर पावर रहेगा नहीं, वो इंडिया बन जाएगा। बस ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। हुआ ऐसा ही, यहाँ पे बहुत सारा इसने वर्कर लगाया और यहाँ के, अब मैं चांदनी चौक पे कभी जाओगे ना तो जो कुछ भी बेचते हैं ना, तो वहाँ पे फॉरेनर का थोड़ा सा ट्रैवलिंग का, इंडिया गेट हो गया चांदनी चौक पे, वहाँ पे जो गाइड होता है या कोई कुछ बेच भी रहा है वो भी इंग्लिश में बात करता है उससे, ठीक है ना। चार रुपए की चीज पांच डॉलर में बेच देंगे उसे।
और वो अमेरिकन बेचारा सोचेंगे सही बोल रहा होगा भाई ये। अब पाँच डॉलर का मतलब पाँच रुपए की चीज़ है और पाँच डॉलर का मतलब होता है कितना, साढ़े तीन सौ रुपये में। इस तरीके से बेच के वो सोचते हैं जितना इसको लूटना है लूट लो, ये डॉलर कमा के आया तो इसे लूट लो। तो सेम यहाँ पे इंडियन की सैलरी आपके जो एक मैं बात करूँ तो जो एक इंडियन कंपनी में वर्क करो, एक फॉरेन कंपनी में इंडिया में वर्क करो, तो सैलरी का और वर्क करने का कल्चर में बहुत फर्क होता है। जो इंडिया के अंदर इंडियन कंपनी होगा ना, वो तो आपको मजदूरों की तरह काम करवा लेगा, और बाहर की कंपनी है वो इतना काम नहीं कराएगा, वो बोलेगा ठीक है काम करो, और सैलरी भी उसको अच्छा खासा देंगे, जिसे बोलते हैं M N C, multinational company. तो हर किसी को, हर कोई क्यों जाना चाहता है मल्टीनेशनल कंपनी में? आराम। सरकारी नौकरी में क्यों जाना चाहता है? आराम। काम से पहले दिमाग में आता है आराम, ठीक है ना। तो कहानी यही है, यहाँ पे सारे वर्कर थे और यहाँ पे एक मैनेजर, मैनेजर को सैलरी जो रखा वो एक लाख रुपए, वर्कर का भी पचास हजार साठ हजार सैलरी है। ये मिस्टर जॉन बेचारा यूएस में बैठा है, सोच रहा है कि इंडिया के अंदर सब ईमानदार हैं, काम चल रहा होगा। अब ये खुद ही नहीं आता ऑफिस, मैनेजर ऑफिस ही नहीं आता, बोलता है इसको देखने वाला तो कोई है या नहीं है? कोई नहीं है, ये ऑफिस ही नहीं आता। वर्कर बोलता है करो नहीं करो मेरे को क्या मतलब है। और ये वहाँ से फोन करता था, अगर इससे बातचीत होती थी तो बोलता था कस्टमर वस्टमर नहीं है, लॉस में चल रही है कंपनी, कुछ दिन तक देखो, अभी तो स्टार्ट ही किया है आपने, बर्बादी तो अभी आपकी स्टार्ट होगी, अभी हुई कहाँ है, तो धीरे धीरे चलाओ उसे। जॉन ने एक साल सर्वाइव किया, दो साल सर्वाइव किया, तीन साल सर्वाइव किया, ये आ ही नहीं रहा, ऑफिस ही नहीं आ रहा, और पता चला इसने अपना दूसरा दुकान खोल लिया है, अपना और कहीं बिजनेस चला रहा है, यहाँ पे आता ही नहीं, यहाँ से सिर्फ क्या फोन कर देता है, सैलरी दे दो सर सैलरी। अब इस बेचारे को क्या पता। अल्टीमेटली देखा जाए तो इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ये अपनी दुकानदारी बंद कर दे, या तो कुछ ऐसा अल्टरनेटिव लेके आए जिसके अंदर कि इसका बिजनेस चल पाए। तो बाहर का जो फॉरेनर होते हैं ना, वो इंडियन को लालच देते हैं थोड़ा सा। लालच मैनेजर को बोला, मैनेजर तेरी सैलरी कितनी है? उसने बोला सर एक लाख रुपए, दाल रोटी खा लेते हैं बस, एक लाख रुपए सैलरी है महीने की। अब भाई एक लाख रुपए सैलरी, बोला हम चाह रहे हैं तुम्हारी सैलरी बढ़ा दें। बोला हाँ मैं भी बोलने ही वाला था, बढ़ा दो सैलरी। इसे ये मतलब नहीं है काम धंधा चल रहा है नहीं चल रहा, हाँ सैलरी बढ़ा दो। बोला हम आपको ना एक काम करते हैं, हमारे बिजनेस के अंदर लॉस चल रहा है। बोला आपके बिजनेस में दम ही नहीं है तो लॉस ही चलेगा भाई। तो बोला कि आप ना जब नेट प्रॉफिट होगा ना, तो नेट प्रॉफिट जितना भी आप करके दोगे ना उसका दस परसेंट और देंगे हम, आपकी सैलरी तो नहीं बढ़ा रहे, दस परसेंट। अगर आपने महीने का नेट प्रॉफिट अगर आप मान लेते हो कि बीस लाख रुपए कमा के देते हो, तो बीस लाख में एक लाख रुपए तनख्वाह तो है ही है, और दो लाख रुपए कमीशन।
अगर 20 लाख कमा के दो, पैसा जितना चाहिए मैं लगाऊंगा बिजनेस में, तुम ऐड करो वैड करो, काम करवाओ, सारी जिम्मेदारी तुम्हारी। अगर तुम महीने की 50 लाख रुपए कमा के दोगे तो 10% कितना हो जाएगा? 5 लाख। सैलरी 1 लाख रुपए तो साइड हटाओ, 5 लाख कमीशन आपका। यानी जितना प्रॉफिट आप कमा के दोगे उतना ज्यादा कमीशन इसको मिलेगा। अब इसके मन में आएगा कि इस साल लॉस, इस महीने लॉस हो जाए, इस साल लॉस हो जाए? नहीं आएगा। ये तो चाहेगा ज्यादा से ज्यादा क्या हो। अब ये जो आराम कर रहे थे ना, इनका आराम अब होगा हराम। जो आराम कर रहे थे ना, अब ये जाग जाएगा, अलर्ट हो जाएगा। अब ये काम इससे दिन रात ओवर टाइम जो भी करवाना है करवाएगा। इसके मन में यही रहेगा कि इस साल 10 लाख कमाया था तो 1 लाख मिला, काश 20 लाख हो जाए, 30 लाख हो जाए, 50 लाख हो जाए, 1 करोड़ हो जाए, 1 करोड़ में 10 लाख रुपए मिलेगा, 5 करोड़ हो जाए 50 लाख मिलेगा। इसके मन में तो यही चल रहा है। और इसके जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ेगा इसका क्या होता जाएगा, फायदा तो ऑटोमेटिक होगा। अब ये कंपनी लॉस में नहीं जा सकती। यहां पे क्या आ गया, एक पर्सन को बिठा दिया जिसको कमीशन दे दिया है। अब ये दिन रात लग के इसके लिए कोई आने का टाइम नहीं होगा, ना ही जाने का टाइम होगा। तो इसको बोला जाता है मैनेजर कमीशन। देने का मेन पर्पस क्या है ये समझो पहले। हम मैनेजर को कमीशन इसलिए देते हैं क्योंकि हमारे काम को अच्छे तरीके से किया जा सके। और किस चीज पे कमीशन देते हैं? ऑलवेज प्रॉफिट पे दिया जाता है, ठीक है ना। जितना नेट प्रॉफिट कमाएंगे उसके ऊपर इसको दिया जाएगा। अब बताओ नेट प्रॉफिट कब निकलेगा? सारा एडजस्टमेंट करने के बाद या सबसे पहले निकल जाएगा? तो अगर मैनेजर का कमीशन वाला एडजस्टमेंट आपको नंबर 1 पे दिखे या नंबर 2 पे होगा, सबसे लास्ट में, क्योंकि तो वो तो नेट प्रॉफिट पे लगना है हमारा, ठीक है ना। तो मैनेजर कमीशन हमारा किस लिए दिया जाता है? ताकि हमारा जो बिजनेस है वो अच्छे से चल पाए। और ये हमेशा किस पे दिया जाएगा? नेट प्रॉफिट के ऊपर। अब इसके अंदर दो कॉन्सेप्ट है, या तो होता है बिफोर चार्ज या होता है आफ्टर चार्ज। बिफोर चार्ज या होता है after charge. Manager commission trial balance में आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये तो सबसे लास्ट में ही कैलकुलेट होगा। ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो पी एंड एल से पहले कैलकुलेट कर लिया, ये होगा सबसे लास्ट में। अगर बिफोर चार्ज है तब भी दो एंट्री होंगी इनकी, कहां कहां होगा, क्योंकि मैनेजर को अगर हम कमीशन पेड कर रहे हैं तो हमारे लिए तो खर्चा ही है, तो प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। मैनेजर को कमीशन अगर आप देते हो, चाहे कैसे भी दो, किसी मोड में दो, आपके लिए क्या है खर्चा, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में किस नाम से, मैनेजर कमीशन। और मैनेजर को कमीशन सबसे पहले दिया जाएगा, सबसे लास्ट में, प्रॉफिट निकलने के बाद। तो इसे पेमेंट बाद में होता है, तो इसलिए ये चला जाता है बैलेंस शीट के, पेमेंट बाद में होता है तो बताओ कहां लिखेंगे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में एज अ मैनेजर कमीशन। लेकिन क्वेश्चन रेज होता है सर ये बिफोर चार्ज और आफ्टर चार्ज क्या है? देखिए बिफोर चार्ज और आफ्टर चार्ज को समझ लेते हैं। अब मैं यहाँ पे कमीशन इज इक्वल टू कैसे निकलेगा वो भी लिख दूं। Commission is equal to net profit है ना, इनटू में रेट, रेट क्या है 10% 15% जो भी है, रेट डिवाइडेड बाय 100। ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, मैं आपके सामने पी एंड एल बना लेता हूं सिंपल सा। मोस्ट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये। पी एंड एल बनाया मैंने, यहां लिखा जीपी मान लेते हैं 1 लाख, यहां लिखा सैलरी मान लेते हैं 5000, यहां लिखा मैंने टेलीफोन एक्सपेंस मान लेते हैं 5000, तो नेट प्रॉफिट क्या आया बताइए? नेट प्रॉफिट कितना आएगा यहां पे? 90,000। लेकिन 90,000 लिखना नहीं है यहां, क्योंकि मैनेजर कमीशन भी तो आएगा इसके अंदर। तो अगर आपने यहां 90,000 लिख दिया तो फिर बाद में मैनेजर कमीशन डालोगे तो, तो गलत हो जाएगा। तो जो भी नेट प्रॉफिट निकलने वाला है ना हमारे प्रॉफिट एंड लॉस में से, उसको हम यहां ना लिख के कहीं बाहर लिख लेंगे एज अ कैलकुलेशन के लिए। तो कितना आ रहा है हमारा, तो हम निकालेंगे इसके बाद, सपोज मैनेजर कमीशन जो बोला है वो बोला है 10%, तो इस 90,000 का कितना होगा, तो हम लिखेंगे यहां फिर से मैनेजर कमीशन 9,000, यानी बताया ना रेट अपॉन में। अब या तो आप फाइनली दोबारा प्रॉफिट निकालेंगे जो कि आ जाएगा 81, या तो आप एक, एक काम कर सकते हैं 90 में से 9 घटा दे, नहीं तो आप आपके बुक में जो क्वेश्चन होगा वो तो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा ना। तो मैं सिंपल क्या करूंगा, एक लाख एक लाख नब्बे हज़ार आया था, उसमें से 9 और माइनस करने थे, तो ये आ गया हमारा, और ये 90,000 ही, ये 9,000 ही कहाँ पहुंच जाएगा, एक दूसरी एंट्री लाइबिलिटी में। समझ में आई बात आपको? ये कब कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा, बिफोर चार्ज, ठीक है। आफ्टर चार्ज के केस में जाना दो ही जगह है, जो कि बिफोर चार्ज के केस में था वही सेम रहेगा। एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड और सेकंड चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, है ना, एक चला जाएगा बैलेंस शीट के liability side. Sir after charge का मतलब क्या है? यहां पे होता है मैनेजर कमीशन जो होगा, मैं अभी लिखूंगा भी, वो होता है जैसे मैंने आपके सामने मान लो एक प्रॉफिट एंड लॉस बनाया फॉर एग्जांपल, यहां जीपी लिखा मैंने 1,20,000, ठीक है, जीपी लिखा मैंने थोड़ा 1,20,000, यहां सैलरी लिख दिया मैंने, सैलरी कितना लिखा मैंने 10,000। बताओ नेट प्रॉफिट क्या आएगा?
एक लाख दस हजार। एक लाख दस हजार मैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट नहीं लिखूँगा। सर क्यों नहीं लिखोगे? क्योंकि मैनेजर कमीशन भी है, हम कहीं बाहर लिख लेंगे। कहीं बाहर लिखने का मतलब मैंने यहाँ लिख लिया जी हमारा नेट प्रॉफिट आ रहा है एक लाख दस हजार, लेकिन एग्जामिनर कहता है आप दस परसेंट कमीशन काटिए, लेकिन उस प्रॉफिट पे काटिए जिसमें से मैनेजर का कमीशन माइनस हो। आफ्टर चार्ज मैनेजर कमीशन का मतलब क्या है कि हम मैनेजर को कमीशन देंगे लेकिन उस प्रॉफिट पे जिसमें मैनेजर का कमीशन माइनस हो। तो थोड़ी सी ये अटपटे से बातें लग रही है। फिर से सुनना, मैं मैनेजर को कमीशन दूँगा उस वाले प्रॉफिट पे जिसमें मैनेजर का कमीशन, तो अजीब सी नहीं लग रहा बात भाई। जब अगर मैनेजर का कमीशन माइनस ही हो जाएगा तो फिर मैनेजर का कमीशन कौन सा दूँगा मैं? तो पहले हमें यह बता दो मैनेजर का कमीशन कितना है, माइनस कर लूँगा फिर मैं निकाल लूँगा। तो यहाँ पे कहने का मतलब है जी ये जो नेट प्रॉफिट आया है ना इसमें मैनेजर का कमीशन जुड़ा हुआ है, है ना, इसमें से माइनस है या नहीं है? नहीं है। तो इसलिए ये जो प्रॉफिट है ना वो साधारण प्रॉफिट नहीं है। ये वाला प्रॉफिट तो साधारण था, ये प्रॉफिट साधारण नहीं है। इसके अंदर किसका प्रॉफिट जुड़ा हुआ है? मैनेजर का प्रॉफिट बोल लेते हैं या फिर कमीशन बोल लेते हैं। मैनेजर का कमीशन जुड़ा हुआ है, कितने परसेंट जुड़ा हुआ है? दस परसेंट। यानी ये बराबर पता है किसके होगा? एक सौ दस। प्रॉफिट हमेशा सौ परसेंट के बराबर मान के चलते हैं हम, ठीक है ना। हम हमेशा प्रॉफिट कितना मान के चलते हैं? सौ परसेंट, और दस परसेंट और जुड़ा हुआ है तो किसके इक्वल होगा वो? एक सौ दस। तो यहाँ पे कमीशन निकालने का तरीका क्या होगा पता है? दस परसेंट कमीशन डिवाइड करेंगे एक सौ दस, पहले सौ से डिवाइड कर रहे थे, अब किससे करना पड़ेगा? एक सौ दस, जो कि हमारा रिजल्ट यहाँ पे निकल के आएगा दस हजार। तो यानी कमीशन इस वाले केस में कैसे निकालेंगे? नेट प्रॉफिट इनटू में दस, यानी इनटू में मैं लिख देता हूँ रेट, और डिवाइडेड बाय हंड्रेड प्लस, अगर पांच परसेंट हुआ तो क्या करूँगा? पांच बटे एक सौ, बताओ पांच बटे एक सौ पांच, दो परसेंट हुआ तो दो बटे एक सौ, लेकिन बिफोर चार्ज में दो परसेंट हुआ तो दो बटे सौ ही करना पड़ेगा। समझ में आया? क्वेश्चन बोलेगा वो आपको कि ये आफ्टर चार्ज है या फिर बिफोर चार्ज है, ठीक है ना। आफ्टर चार्ज वाले में मैंने सिंपली बताया इसके अंदर जुड़ा हुआ था इसलिए हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिया है। तो यहाँ पे एग्जांपल में जी मैनेजर कमीशन आ गया, मैनेजर कमीशन कितना आ गया? दस हजार, और नेट प्रॉफिट आ गया हमारा एक लाख रुपए। कोई दिक्कत, कोई परेशानी बताइए, कोई दिक्कत? यानी अगर बिफोर चार्ज है तो, बिफोर चार्ज है तो कैसे निकालोगे? नेट प्रॉफिट पहले आपको वर्किंग नोट में निकाल लेना है, उस पर क्या करना है? रेट बाय हंड्रेड। अगर आफ्टर चार्ज हुआ तो नेट प्रॉफिट निकाल लेना है, इनटू में रेट बाय हंड्रेड और फिर प्लस में रेट भी हो जाएगा अगेन, ठीक।
सर वो मल्टीप्लाई आएगा ना।
अच्छा ये मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक सब ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो यहां पे देखा जाए तो हमारा मैनेजर कमीशन, अब कई बार क्या होता है क्वेश्चन में कुछ बोलता ही नहीं है, आफ्टर चार्ज बिफोर चार्ज, तो आसान कौन सा लग रहा है आपको, ये वाला ये वाला?
After charge before charge Before charge.
आफ्टर चार्ज आसान है या before charge? Before charge आसान रहता है हमेशा, ठीक है ना। तो जो आसान लग रहा है वही कर लेंगे हम, यानी हमेशा क्या मान लेंगे, जब कुछ नहीं देगा तो बिफोर चार्ज मान के कर लो और नीचे अजम्पशन ले लो कि क्वेश्चन के अंदर हमें ये नहीं बताया कि मैनेजर कमीशन कैसे है। कैसे का मतलब दो तरीके से हो सकता है, बिफोर चार्ज है कि आफ्टर चार्ज। वी अज्यूम, हम मान रहे हैं कि बिफोर चार्ज है और उसी के हिसाब से हमने आंसर को निकाला है। समझ में आई बात आपको? तो अभी दो हमने एडजस्टमेंट किया है, ये एडजस्टमेंट नंबर कौन सा है, बारह। एक कौन सा किया था हमने, एडवांस इनकम, वो समझ में आया, और ये कौन सा है हमारा मैनेजर चार्ज। या तो हो सकता है एंट्री कहाँ जाएगी, एंट्री दो ही जगह जाना है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन कैलकुलेशन आपको यहाँ पे निकालना पड़ेगा।
आफ्टर चार्ज निकालेंगे तो एमसी जो भी निकलेगा, मतलब मैनेजर चार्ज जो भी निकलेगा वो पहले दिखाना, एनपी निकालेंगे तो दिखाना पड़ेगा वहाँ पर,
मैनेजर कमीशन नहीं नहीं, ये तो दिखा ही नहीं सकते ना जब तक एनपी आप एक जो ये नेट प्रॉफिट निकाल रहे हो ना एक लाख दस हजार, ये रियल नहीं है, अंदाजा।
नीचे शो तो करेंगे ना।
हम नीचे शो करेंगे तो लेकिन रियल शो करना है ना यहाँ, ये कहीं वर्किंग नोट में शो कर रहा हूं मैं। देखो फिर दोबारा करके दिखाता हूं। अब अगर मान लेते हैं यहां नेट प्रॉफिट आप देखोगे तो एक लाख थोड़ी पता है आपको आएगा, अब कितना निकल के आएगा, एक दस, तो यहां नहीं लिखना, कहीं बाहर लिख लिया। और यहां से सबसे पहले क्या ढूंढ लो, मैनेजर, और फिर पहले मैनेजर कमीशन लिखो दस हजार। अब लिखो नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट कितना आएगा, एक लाख। ऐसे करना है इसमें, ठीक है ना, क्लियर? कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बोल दो फटाफट से। है क्या कोई दिक्कत? नहीं, फिर नोट करिए जब दिक्कत ही नहीं है तो।